नमस्कार, मैं हूं Anshul Rajput. करते हैं बुलेटिन की शुरुआत। आपको बता दें, कलेक्टर ऑफिस शादी करने पहुंचा जोड़ा, लड़की को उठा ले गए उसके घर वाले, प्रेमी को जमकर पीटा। Madhya Pradesh की घटना है। एमपी में एक प्रेमी जोड़े के शादी रचाने का अरमान आधा अधूरा ही रह गया। प्रेमी जोड़े ने कलेक्टर ऑफिस पहुंचकर सोचा कि अब वो आसानी से ब्याह रचा लेंगे। तब तक लड़की के परिजन वहां पहुंचे और अपनी बेटी को वहां से उठाकर ले गए। इतना ही नहीं, परिजनों ने प्रेमी को वहां पर बुरी तरह से पीट दिया। इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। दरअसल एमपी के रीवा में सेमरिया की रहने वाली एक युवती का नागौद के रहने वाले युवक से प्रेम प्रसंग चल रहा था और दोनों शादी करना चाहते थे, जिसमें लड़की के परिजन बाधा बन रहे थे। युवती मौका देखकर एक दिन अपने प्रेमी के साथ सीधे भागकर कलेक्टर ऑफिस पहुंच गई। इस बात की जानकारी लड़की के परिजनों को भी लग गई और वो भी वहां पर पहुंच गए। अपने परिवार के लोगों को देखकर युवती वही कहने लगी कि वो युवक से शादी कर चुकी है और कलेक्टर ऑफिस में अपनी शादी रजिस्टर्ड कराने आई है। युवती परिवार से गुहार लगाती रही कि उसे अपने प्रेमी के साथ रहने दिया जाए, लेकिन परिवार वालों ने उसकी एक नहीं सुनी और उसके प्रेमी को वहीं पर पीटना शुरू कर दिया। इतना ही नहीं, युवती के लाख मना करने पर परिजन उसे घसीट कर अपने साथ ले जाने लगे, जिसका विरोध करती रही लड़की, लेकिन किसी ने उसकी एक नहीं सुनी। इसी दौरान लड़की बेहोश हो गई, जिसके बाद उसे परिजनों ने पास में बनी एक कैंटीन में बिठाया और होश आते ही जबरन गाड़ी में डालकर वहां से उसको ले जाने लगे। करीब 15 मिनट तक कलेक्टर कार्यालय के पास ये हंगामा चलता रहा, किसी ने लड़की की कोई मदद नहीं की। आपको बता दें, कलेक्टर कार्यालय के बाहर इस तरह की घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। होने के बाद रीवा के एसपी राकेश कुमार सिंह ने इसका संज्ञान लिया और मामले की जांच का भरोसा भी दिलाया। इतना ही नहीं, एसपी ने पुलिस को तत्काल उस युवती को तलाशने का भी आदेश दिया है। आगे भी आपसे खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, बने रहिए आप हमारे साथ।